नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस वीडियो में जिसमें हम पढ़ेंगे आदत एवं थकान। इससे पहले जो हमने पढ़ा था अधिगम स्थानांतरण के प्रमुख सिद्धांतों को, और अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे प्लेलिस्ट में सर्च करके ज़रूर देख लें। हम लोग शिक्षा मनोविज्ञान को Topic वाइज पढ़ रहे हैं और आज जो हमारा Topic है वो है आदत एवं थकान। तो आइए शुरू करते हैं। अर्थ, Habit. Habit शब्द जो है लैटिन भाषा के हैबिटस से बना है। किससे बना है? हैबिटस से, जिसका अर्थ होता है प्राप्त करना, यानी कि हैबिटस का अर्थ होता है प्राप्त करना। इस प्रकार आदत एक सीखा गया या अर्जित व्यवहार है जो अपने आप होने लगता है। कैसा है? सीखा गया या अर्जित व्यवहार है जो अपने आप होने लगता है। और Habit जो है किस भाषा का शब्द है? लैटिन भाषा का शब्द है और जो हैबिटस से बना है। आदत एवं थकान की कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं हैं जो कि एग्जाम में सीधी सीधी पूछ ली जाती हैं। उनमें एक गैरेट के अनुसार जो व्यवहार या क्रिया बार बार दोहराई जाए उसमें व्यक्ति क्या स्वचालित बन जाता है और वह क्रिया आदत बन जाती है। यानी कि जो क्रिया या व्यवहार बार बार दोहराए जाएं उसमें व्यक्ति स्वचालित बन जाता है। स्वचालित का मतलब होता है अपने आप स्वतः होने लगती है, यानी कि बन जाता है, वह क्रिया आदत बन जाती है। तो ये किसकी परिभाषा है? गैरेट के अनुसार। दूसरी है रेबर्न के अनुसार, आदत किसी क्रिया को लगभग एक ही प्रकार से दोहराने की प्रवृत्ति है। आदत क्या है? किसी क्रिया को एक ही प्रकार से दोहराने की प्रवृत्ति है। अब देखते हैं आदतों की विशेषताएं। आदतों की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं। उसमें पहली है आदतें अर्जित होती हैं, यानी कि आदतों को अर्जित किया जाता है, जन्मजात नहीं होती हैं। अब देखिए मूल प्रवृत्ति जो होती है वो जन्मजात होती है। आदतें अर्जित की जाती हैं जबकि मूल प्रवृत्ति होती है वो जन्मजात होती है। अब आदतों का विकास वातावरण में होता है। आदतों का विकास जो है कैसे होता है? वातावरण में होता है। किसी कार्य को बार बार करने से आदत बन जाती है। अब वो आदत अच्छी भी हो सकती है और आदत बुरी भी हो सकती है। अब देखिए आदतों वाले कार्य सरलता और सुगमता से किए जाते हैं। जिसमें आदत बन जाती है किसी चीज़ को करने की तो वो कार्य हमें सरल और सुगम लगता है। पांचवा है आदतों वाले कार्यों में थकान का अनुभव नहीं होता है। आदत है तो उस कार्य को हमें करने में रुचि लगे, रुचि में होगी उस कार्य को करने के लिए, तो उसमें जो हमें थकान का अनुभव नहीं होता है। आदतों से सटीकता और वास्तविकता का पता चलता है। आदतें उपयोगी और अनुपयोगी दोनों प्रकार की हो सकती हैं, यानी कि आदतें अच्छी और बुरी दोनों प्रकार की हो सकती हैं। आदतें जो व्यक्तिगत होती हैं, हर व्यक्ति की आदत जो है अलग-अलग हो सकती है, एक साथ एक जैसी आदतें नहीं होती किसी व्यक्ति, यानी कि आदतें जो कैसी होती हैं, व्यक्तिगत होती हैं। आदतों का संबंध केवल कार्यों से ही नहीं होता बल्कि विचारों तथा सोच से भी होता है। आदतों का संबंध कार्यों से नहीं होता है, विचार और सोच से भी होता है आदतों का संबंध।
आदतों का संबंध तंत्रिका तंत्र और मांसपेशियों से भी होता है। किससे होता है? तंत्रिका तंत्र और मांसपेशियों से भी आदतों का संबंध होता है। आदतों का संबंध हमारे कार्यों तथा व्यवहार के साथ साथ मस्तिष्क विचारों तथा सोच से भी होता है। यानी कि व्यवहार और कार्यों के साथ साथ मस्तिष्क और विचारों तथा सोच के साथ भी होता है आदतों का संबंध। अब इसमें हमें देखना आदतों का, यानी कि अच्छी आदतों का जो हमें निर्माण किस तरह से करना चाहिए। देखो, शैशवावस्था में आदतों का विकास प्रारंभ कर देना चाहिए, यानी कि बालक जो होता है शैशवावस्था में ही उसकी आदतों का जो अच्छी आदतों का विकास प्रारंभ कर देना चाहिए। आदतों के निर्माण में दृढ़ शक्ति की भूमिका होती है, यानी कि आदतों का निर्माण में दृढ़ इच्छा शक्ति, यानी कि दृढ़ इच्छा शक्ति की भूमिका होती है। आदत वाले कार्यों पर पर्याप्त ध्यान देना चाहिए, आदत वाले कार्यों पर पर्याप्त ध्यान देना चाहिए। विभिन्न अवसर मिलने पर आदतों का निर्माण करना चाहिए। जो अवसर मिले तो हमें अच्छी आदतों का निर्माण करना चाहिए। ध्यानपूर्वक आदतों का निर्माण करना चाहिए। आदतों का निर्माण जो है ध्यानपूर्वक करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम बुरी आदतों का निर्माण करते चले जाएं और अच्छी आदतों का निर्माण ना कर सकें। तो इसलिए आदतों के निर्माण में जो है ध्यान देना चाहिए और अच्छी आदतों को ही विकसित करना चाहिए। तो ये थी अच्छी आदतों को निर्मित करने के कुछ उपाय। अब देखते हैं बुरी आदतों को कैसे छोड़ा जाए। अच्छी आदतों का निर्माण करना चाहिए, यानी कि बुरी आदतों को छोड़ने के लिए अच्छी आदतों का निर्माण करना चाहिए। बुरी आदतों की हानियाँ बताकर उन्हें दूर करना चाहिए। बुरी आदतों की हानियाँ बता करके बालकों को उनकी बुरी आदतों को छुड़वाना चाहिए और अच्छी आदतों को ग्रहण करना सिखाना चाहिए। शिक्षा के द्वारा गलत आदतों को दूर करना चाहिए। तो ये थे हमारा। तो दोस्तों, इस Topic में हमने कंप्लीट किया आदत एवं थकान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को और विचारों को। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारा प्रयास पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक करना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।